Hello friends, welcome UPSC PREPARATION ONLY channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, 2023 का जो यूपीएससी का प्रीलिम्स होना है वो 28 मई को होना है। आप सबको पहले से पता है, यूपीएससी के द्वारा इसका जो कैलेंडर है वो पहले ही जारी कर दिया गया है। तो अभी से अगर आप समय को जोड़ेंगे कि 28 मई को कितना महीने के आसपास होता है, तो आपको लगभग 10 महीने के आसपास का समय दिखेगा। इससे के पिछले के कई सारे वीडियोज़ में मैं आपको उन सारी चीज़ों की ओर ध्यान दिलाने की कोशिश किया था जिस काम को आपको पूरे साल करते रहना चाहिए, क्योंकि उस काम को लास्ट के टाइम में आप नहीं कर पाएंगे। चाहे आप पूरा पूरा दिन भी क्यों ना पढ़ लें, लेकिन लास्ट के टाइम में जो दो महीने, तीन महीने, चार महीने का टाइम बचता है, उस टाइम में ही आप अगर चाहेंगे कि सब चीज़ कवर हो तो बाकी और सब चीज़ों को आपको छोड़ना होगा। और इस वजह से कहीं ना कहीं आपका किसी न किसी स्टेज पर आपकी तैयारी प्रभावित होगी और वो रुक जाएगा। या तो आप प्रीलिम्स के स्टेज पर ही फंस जाएंगे और यहाँ अगर किसी भी तरह से आप बचकर निकल गए तो मेंस के स्टेज पर फंस जाएंगे। इससे पहले के कुछ वीडियोज़ में मैं आपको बताया था, जैसे कि मान के चलिए, अ, जो सी सेट का ही है हिस्सा, तो सी सेट एक ऐसा काम है जिसको पूरे साल आपको करते रहना चाहिए। इसके लिए आपको लास्ट के टाइम का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। उसी तरह से मैं आपका ध्यान दिलाया था इंग्लिश की ओर। इंग्लिश एक ऐसा हिस्सा है जिसको आपको पूरे साल करते रहना चाहिए, इसको छोड़ना नहीं चाहिए कि प्रीलिम्स हो जाएगा फिर आप मेंस की तैयारी के क्रम में उसको कर लेंगे, जो इंग्लिश का कंपलसरी पेपर है। अब कंपलसरी पेपर को निकालना भी इतना आसान काम नहीं है, जिसको आप जिस, जिनकी इंग्लिश पहले से ही अच्छी है उनको भी अच्छी खासी परेशानी होती है, और जिनकी अच्छी नहीं है तो उनको तो उस पर वर्क करना होगा तब जाके वो निकलेगा। तो वो एक ऐसा, ये दोनों ऐसा सेगमेंट है जिस पर पूरे साल आपको काम करते रहना है। आप मैथमेटिक्स वाला क्वेश्चन या रीजनिंग जो है या कॉम्प्रिहेंशन तुरंत आप नहीं सही करना सीख जाएंगे कि दो दिन, चार दिन, एक महीने, दो महीने पढ़ाई कर ली और हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। आपको पूरे साल काम करना होगा। इसी फेहरिस्त में आज मैं एक नए चीज़ों पर आपको ध्यान दिलाना चाहूँगा जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और जिस पर पूरे साल आपको काम करते रहना चाहिए, और वो है टेस्ट सीरीज। देखिए, प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज, अ, एक, अ, चाहे आप टेस्ट सीरीज के रूप में लें या मार्केट में, अ, एमसीक्यू के रूप में कोई बुक ही अवेलेबल हो, या पिछले साल का ही किसी कोचिंग वगैरह का आपके पास, अ, एमसीक्यू हो जो कि यूपीएससी के पैटर्न पर हो, और इवन यूपीएससी का जो प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ सा-, बहुत सारा क्वेश्चन है, उन सबको मिला के जो प्रीलिम्स का जो सेट है, इस प्रीलिम्स के सेट को लगाना कितना अनिवार्य है पूरे साल, इस चीज़ की कल्पना मुंह से आपको मैं नहीं बता सकता, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जिनका प्रीलिम्स अच्छे स्थिति में जिनका है, जो पिछले कई सालों से पढ़ाई कर रहे हैं और चीज़ों को पढ़ भी लिए हैं, उनको भी प्रीलिम्स के मोड को पूरे साल नहीं छोड़ना चाहिए। अब टाइम मैनेजमेंट एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसके लिए ही तो यूपीएससी सबसे ज़्यादा कठिन बन जाता है <clears throat> कि आपको बहुत सारी चीज़ों को एक साथ कवर करना होता है। तो आपको इसी में थोड़ा-थोड़ा टाइम निकालना पड़ेगा। अगर आप अभी से प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज़ पर थोड़ा बहुत वर्क करते जाएंगे, मुश्किल से आधा घंटा भी अगर आप टाइम निकाल लेते हैं और उतना वर्क करते हैं, आप ये मानकर चलिए कि अगर एक जो सेट होता है यूपीएससी का, जो एक सेट है 100 क्वेश्चन अगर उसमें होता है, तो 100 क्वेश्चन आपको एक साथ लास्ट टाइम में, अगर आप लास्ट टाइम के दो या तीन या तीन चार महीने के आसपास का आप इंतज़ार करेंगे तो तीन चार महीने में आप अगर सेट लगाना चाहेंगे तो आपको एक दिन में लगभग 100 का 100 क्वेश्चन आपको करना होगा, यानी कि पूरा का पूरा सेट बनाने की आप कोशिश करेंगे। और सच्चाई ये है कि पूरा सेट बनाना अपने आप में एक चैलेंजिंग है, आपको दो घंटे जो है ये सेट बनाने में लगता है। अगर आप इसका आंसर चेक करेंगे उसमें भी कम से कम आपको एक घंटे के आसपास समय लग ही जाएगा, क्योंकि थोड़ा बहुत आप सेल्फ इवेल्युएशन भी करेंगे। और जब आप उसका एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे, किसी भी कोचिंग का सेट हो, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हो या कुछ भी, उसका अगर एक्सप्लेनेशन पढ़ते हुए अगर आप चलेंगे तो फिर से आपको तीन से चार घंटे का वक्त चाहिए। यानी कि एक सेट को कंप्लीट करने में अगर आप सही मायने में देखेंगे तो छः से सात घंटे का टाइम चाहिए ही चाहिए। और आप ये सोचिए कि इस क्रम में बाकी और सब चीज़ों को आपको उस टाइम कवर करने का प्रेशर रहेगा, जिसमें सी सेट वगैरह वाला हिस्सा है, या फिर जीएस का ही अलग अलग segment, history, geography, polity, economics, environment, जितना भी साइंस टेक वगैरह, जितना भी साथ में करंट अफेयर्स का बॉम्बार्डिंग होगा आपके शरीर पर, आपके दिमाग पर, तो उतने सारे चीज़ों को कवर कर पाना उस टाइम पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो कुछ ऐसा काम जिसको आप अगर पूरे साल में हर दिन थोड़ा-थोड़ा डिवाइड कर देते हैं तो ये बहुत ही अच्छा होगा हर एक स्टूडेंट के लिए जो पिछले कई सालों से तैयारी कर भी रहे हैं या फिर जो नए हैं या बिगनर्स हैं, एक दो अटेम्प्ट जिनका हुआ है उन लोगों के लिए भी। <clears throat> मैं आपको बता दूं कि जैसे विजन का अगर आप देखेंगे तो विजन का भी मार्केट में पाँच सेट के आसपास उपलब्ध है। विजन का जो टेस्ट सीरीज मार्केट में आता है वो एक से लेके पाँच तक उपलब्ध है विजन का टेस्ट सीरीज। अब ये बढ़ता जाएगा, ये अपने हिसाब से चलता जाएगा, इसका समय के साथ नया नया बैच भी मान के चलिए आता जाएगा, तो ये उन्हीं सारे क्वेश्चंस को नए नए सेट के रूप में बच्चों को देता जाएगा। तो अभी अगर गैप कर रहा है ये एक से डेढ़ महीने का, एक से डेढ़ महीने के भीतर अगर एक एग्ज़ाम इसका, इसके कोचिंग में जो एडमिशन लेता है तो उसका होता है, तो बाद में इसी गैप को ये बीस दिन या पच्चीस दिन कर दे, फिर और जब एग्ज़ाम नज़दीक आएगा तो यही गैप आपका पंद्रह दिन का हो जाएगा, और कम होगा तो दस दिन के गैप पर ये, तो इन लोगों का बिजनेस है, ये चलता रहेगा। लेकिन एक स्टूडेंट के हित में यही ज़्यादा ज़रूरी है कि उनके पास जितना अधिक से अधिक टाइम उनके पास रहे दो टेस्ट के बीच, वो उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा, ताकि वो सही मायने में अपना टेस्ट दे सकें, सही से टेस्ट दे सकें, उसका सिर्फ, उसका फिर से सेल्फ इवेल्युएशन कर सकें। और जहां आप कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, कोई कॉन्सेप्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो कि आपके एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है, आप उन सारी चीज़ों को अच्छे से समझ भी सकें, उसका अगर नोट्स बना सकें तो उसका नोट्स भी बना लें इंपॉर्टेंट चीज़ों का, और फिर बार बार रिवीजन भी कर लें। यानी कि पहले टेस्ट से लेके फर्स्ट फर्स्ट टेस्ट से लेके सेट वन अगर आप देते हैं, उससे लेके सेट टू के बीच जो अवधि है, इस अवधि के दरमियान आपको इतना काम कर लेना है ताकि आप उसको एक बार टेस्ट लगा भी दें, इवैल्यूएशन भी कर लें, और तीसरा काम हो गया कि उसका प्रॉपर नोट्स भी अगर संभव है तो नोट्स भी आप बना लें। चौथा काम आप ये कर सकते हैं कि कम से कम एक बार आप रिवीजन कर लें। एक बार रिवीजन करने का भी आपके पास टाइम होगा। इतना आप काम करते हैं तो तब जाके आपका एक सेट कंप्लीट होगा। और लास्ट के टाइम में अगर आपके पास कम समय बचता है तो ये संभव नहीं हो पाता है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि अभी से अगर आप ये काम शुरू करते हैं तो आपको ज़रूरी नहीं कि पूरा सौ का सौ क्वेश्चन बनाना होगा। अभी से अगर आप काम शुरू करते हैं तो मुश्किल से आप दस ही क्वेश्चन हर दिन बनाइए। आपको दस क्वेश्चन भी नहीं बना सकते हैं तो आप पाँच ही क्वेश्चन हर दिन बनाइए। फिर भी पाँच क्वेश्चन नहीं हो पाता है तो आप तीन ही क्वेश्चन हर दिन बनाइए। कम से कम तीन क्वेश्चन अगर आप हर दिन बनाते हैं तो तीस दिन में एक महीने में आपका जो है एक सेट आराम से निकल जाएगा। और एक महीने में अगर एक सेट आप निकालते हैं और सेल्फ इवेल्युएशन सेल्फ आप करते हैं, साथ में उसका थोड़ा बहुत शॉर्ट नोट्स वगैरह बना लेते हैं और रिवीजन भी आपका तीन तीन क्वेश्चन का हो जाए तो कितना ज़्यादा अच्छा रहेगा कि लास्ट के टाइम में आप पे बोझ भी नहीं पड़ेगा और आप उस मोड में भी रहेंगे। देखिए, ये सारे जो स्टूडेंट इस बार मेंस दे रहे हैं उन सब के लिए फिर ये करना अभी तत्काल उचित नहीं है, क्योंकि उनको अपना पूरा फोकस मेंस पर ही करना चाहिए। लेकिन जिन स्टूडेंट्स का मेंस इस बार प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो पाया या फिर आप एग्ज़ाम ही नहीं दिए, तो दोनों ही कंडीशन में आपको ये निश्चित रूप से करना चाहिए। जैसे सी सेट पर वर्क थोड़ा बहुत हो, थोड़ा बहुत इंग्लिश पर वर्क हो, और थोड़ा बहुत जो है आप प्रीलिम्स के क्वेश्चन पर मात्र तीन से पाँच क्वेश्चन, पाँच ही क्वेश्चन आप बनाइए। थोड़ा बहुत ज़्यादा आपके पास टाइम है, पिछले चीज़ों को आप पहले से पढ़ रखे हैं, दो तीन साल आपकी तैयारी की हो गई है, तो आप दस क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन तक बना सकते हैं। मतलब आप अगले सेट को देने से पहले अगर दो या तीन बार रिविजन कर अगर लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ये आपके लिए अच्छा होगा। तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखिए कि आपको बिल्कुल भी समय नहीं है। दस महीना जो है आपके पास बचा हुआ, ये दस महीने यूँ ही निकल जाएगा। ये दस महीने कोई समय नहीं है, ये दस महीने आपका इतनी तेज़ी से निकलने वाला है कि आपको पता ही नहीं चल चल पाएगा कि आपका टाइम भी कुछ था। तो समय का महत्व समझिए। और यूपीएससी का जो प्रीलिम्स का सेट है, आप कहीं से भी विजन का अगर मार्केट से अगर आपको मिल पा रहा है तो आप वहाँ से खरीद लीजिए। मुखर्जी नगर में अगर आप कहीं और रह रहे हैं तो मुखर्जी नगर में ढेर सारा जो जेरोक्स वाला है उसका आप नंबर रखिए, आप उससे बात कर लीजिए और बिल्कुल रीजनेबल कॉस्ट पर आपको वही कुरियर कर देगा। आपके घर के एड्रेस आप उसको फ़ोन पे बता दीजिए, फ़ोन पे पे या पेटीएम पे या किसी अन्य माध्यम से आप उसको पैसा दे दीजिए, वो आपको घर तक कुरियर डिलीवर कर देगा।
तो सुविधाएँ हैं, बस आपको उसका इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो कहने का मतलब ये कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यही ध्यान आपका आकर्षित करवा रहा हूँ कि प्रीलिम्स का जो सेट है उसको आपको अभी से अब लगाना शुरू कर देना चाहिए। वक्त बिल्कुल नहीं है, समय यूं ही निकलता जाएगा, लास्ट के भरोसे नहीं रहना है। लास्ट में बहुत सारा बर्डन ऑलरेडी आपके पास होगा, उन सारे बोझ को क्यों ना हम लोग आज ही उतार लें। लास्ट के टाइम में नया कुछ पढ़ने के लिए रहे ही नहीं, लास्ट के टाइम में सिर्फ हम लोग रिविजन करें, कुछ भी ऐसा ना बचे जो आपको नया पढ़ना पड़े लास्ट के दो या तीन महीने में। और रुकता उन्हीं सारे स्टूडेंट्स का है रिजल्ट जो कि लास्ट के दो तीन महीने में कुछ नया पढ़ने की कोशिश करते हैं। नया पढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि उनकी मजबूरी है। शुरू में नहीं पढ़े आप, अगर करंट अफेयर्स अभी से नहीं पढ़ रहे हैं, इंग्लिश पर वर्क नहीं कर रहे हैं, सी सेट अभी से नहीं लगा रहे हैं, तो लास्ट में तो पढ़ना ही होगा ना अगर आपको एग्जाम देना है। पढ़ना तो मजबूरी है, लेकिन उस चक्कर में जो पढ़ा हुआ है उसका भी रिवीजन आप करने का टाइम नहीं निकाल पाएंगे, नए चीज़ों को आप एक बार में भी याद ही नहीं रख पाएंगे, तो एग्जाम में आपका बेड़ा गर्क होना तय है। अगर आप अभी से चीज़ों को पढ़ते जाएंगे, उसका रिवीजन करते जाएंगे, तो लास्ट के टाइम में वो रिवीजन करना कितना आसान हो जाएगा। नया चीज़ कुछ बचेगा ही नहीं, हर चीज़ सिर्फ रिवीजन करना है। आप बहुत स्मूथली करंट अफेयर्स को कवर कर लेंगे, सी सेट को कवर कर लेंगे, हर एक सब्जेक्ट आपका तैयार है, तो फिर क्यों नहीं प्रीलिम्स होगा? स्वाभाविक सी बात है, खुद सोचिए क्यों प्रीलिम्स नहीं होगा अगर आपका पहले से ही सब चीज़ तैयार है। रुकता उन्हीं सारे स्टूडेंट्स का है जो नया एक्सपेरिमेंट करने लगते हैं या नई चीज़ों को पढ़ना पड़ता है जिनको, और पुराना रिवीजन जिनका नहीं हो पाता है। तो चीज़ों को समझना है और खूब अच्छे से मेहनत कीजिए, जहाँ तक हो सके प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज को लगाना अभी से आप शुरू कीजिए। बेशक आप स्टार्टिंग तीन क्वेश्चन से ही कीजिए, फिर पाँच क्वेश्चन बढ़ाइए, फिर दस क्वेश्चन कीजिए, धीरे धीरे उसकी रफ्तार अपने आप बढ़ती जाएगी। और एक सेट जब लग जाएगा आपका तो दूसरे सेट को शुरू करने से पहले कम से कम आप एक बार और उसका रिवीजन कर लीजिए। इतना कम से कम आपको करके रखना चाहिए ताकि तीन महीने पहले आपका सारा कुछ फिनिश हो जाए। तीन महीने पहले तक जो भी पढ़ना है सब पढ़ के रेडी रख लेना है और उसके बाद केवल रिवीजन करना है लास्ट के तीन महीने में। तो प्रीलिम्स भी होगा, मेंस भी होगा और मेंस के बाद तो इंटरव्यू होना ही है। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा इस वीडियो को आप फैलाएंगे, उतना ही आप सबके लिए अच्छा अच्छा कंटेंट लाने की मैं कोशिश करूंगा। और ऐसा नहीं कि आप नहीं वीडियो चले तो भी नहीं लाऊं कंटेंट, ऐसा नहीं है। मेरा तो यही काम है, मेरा प्रोफेशन है, मैं तो लाऊंगा ही। फिर भी एक मोटिवेशन होता है कि और भी अच्छा वीडियो मैं लाऊं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे और इसका व्यूज़ ज़रूर बढ़ाएंगे। मैं चाह रहा हूँ कि इसको, इस चैनल, ये चैनल जो है आप सबका एक परिवार है, ये लगभग पिछले कई सालों से आप सबके साथ है। तो अब इसका अधिकार है कि ये कम से कम वन मिलियन सब्सक्राइबर के आंकड़े को ज़रूर छुए। तो हम लोगों का एक कॉमन टारगेट होना चाहिए कि one million subscriber, one million subscriber आप जितनी जल्दी कर दें, मैं उतना ही ज़्यादा खुशी महसूस करूंगा। तो वन मिलियन सब्सक्राइबर टारगेट रखना है, वन मिलियन प्लस सब्सक्राइबर। तो आप लोग अगर शेयर नहीं करेंगे, सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर नहीं हो पाएगा ये। तो आप सब मिल के इस परिवार को आगे बढ़ाइए और इससे लाभ उठाइए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। धन्यवाद।